ये है एक वायर, और जब इस वायर पे अगर आप कोई करंट फ्लो कराते हो तो इसके आसपास पे इसका एक मैग्नेटिक फील्ड, यानी कि मैंने इस वायर पे अगर कोई करंट फ्लो करवाया तो इसके आसपास पे, इसके नियर अबाउट कोई एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाएगा। अब इस मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या होता है, या इस मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन आउटवर्ड होगा, इनवर्ड होगा, अपवर्ड होगा या डाउनवर्ड होगा, चाहे किसी भी दिशा में हो, किसी भी डायरेक्शन में हो। तो उस डायरेक्शन को पता करने के लिए हम यूज करते हैं राइट हैंड पाम रूल का। तो आज के इस लेक्चर में हम जानेंगे राइट हैंड पाम रूल को। आज के इस लेक्चर में हम जानेंगे राइट हैंड पाम रूल को, किस तरीके से राइट हैंड पाम रूल में डायरेक्शन का पता लगाया जाता है। तो सबसे पहले क्वेश्चन आपका ये है कि what is palm rule, palm rule क्या होता है और what is the use of palm rule. Palm rule का सबसे पहला यूज यही है कि to find out, to find out the magnetic field, the direction of, to find out the direction of magnetic field, किसी भी मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन पता करना। मैंने आपको बताया था कि क्या अगर आपके पास कोई करंट कैरिंग वायर है, कोई एक वायर है, इसके आसपास पे अगर इस पे कोई ना कोई करंट फ्लो हो रहा है तो ऑब्वियस सी बात है इसके आसपास पे कोई ना कोई एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रहा होगा, एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रहा होगा। अब बात ये होती है कि इस मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन कैसे निकाला जाए। तो इस मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन निकालने के लिए आप राइट हैंड पाम रूल का यूज करते हैं। राइट हैंड पाम रूल में देखो किस तरीके से होगा कि आपको अपने राइट हैंड के पाम को इस तरीके से स्ट्रेच करना है और अपने थंब को इस तरीके से स्ट्रेच करना है कि थंब और फिंगर्स एक दूसरे के क्या हो, 90 डिग्री पे अलाइन रहें। जो थंब का डायरेक्शन है, थंब पॉइंट करेगा आपके डायरेक्शन ऑफ करंट को और फिंगर्स पॉइंट करेंगे आपका किसका, जिस भी डायरेक्शन में आप मैग्नेटिक फील्ड निकालना चाहते हो। तो fix our thumb in the direction of magnetic field, magnetic field के डायरेक्शन में थंब को फिक्स कीजिए और आगे को फिर उसके बाद मैग्नेटिक फील्ड अपने आप फाइंड आउट हो जाएगा जब आप क्या करोगे, अपनी फिंगर्स को एडजस्ट करोगे। तो मान के चलो एक एग्जाम्पल लेते हैं, हमारे पास कोई एक करंट है आई और यहाँ कोई मैंने पॉइंट दे दिया ए बी सी डी, कुछ भी आप लिख सकते हो, आपने यहाँ पर कोई एक पॉइंट दे दिया ए। अब मुझे इस पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, तो हम क्या कर सकते हैं, देखो जैसे ये आपका एक वायर है, इस वायर पे कोई ना कोई करंट फ्लो हो रहा है और यहाँ कहीं पे कोई इमेजिन कर लो कोई पॉइंट है, तो थंब को फिक्स करा in the direction of current और यहाँ कहीं आपका पॉइंट है। अब पाम जहां पे आपका पॉइंट करेगा, यानी कि मैंने इस तरीके से फिक्स करा हुआ है, ये देखो मान के चलो ये हमारा करंट है, ये हमारी फिंगर्स है, पाम आपका जहां को पॉइंट करेगा, मान के चलो बाहर की ओर को पॉइंट कर रहा है तो आउटवर्ड, नीचे की ओर को कर रहा है तो डाउनवर्ड, ऊपर की ओर को कर रहा है तो अपवर्ड और पीछे की तरफ को कर रहा है तो इनवर्ड हो जाएगा। इस वाले में देखिए क्या हो रहा है, ये करंट का डायरेक्शन, ये हमारा कोई एक पॉइंट, ये करंट का डायरेक्शन। अपनी फिंगर्स को आप चाहो तो केवल फिंगर्स ही फिंगर्स को हल्का सा कर्ल भी कर सकते हो, या अगर आप देखोगे यहाँ पर पाम कहाँ की तरफ, अंदर की तरफ पॉइंट कर रहा है, तो यहाँ पर जो हमारा मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन होगा वो कैसा होगा, इनवर्ड होगा।
नेक्स्ट एक एग्जांपल और समझते हैं, बिल्कुल सेम डायरेक्शन चेंज कर दिया, बाकी वैल्यू सेम है, डायरेक्शन हमने चेंज कर दिया। तो देखो यहाँ पर आपका करंट का डायरेक्शन ये इस तरीके से कर सकते हैं। अब देखो करंट का डायरेक्शन को थंब फिक्स करा, ये आपका पाम किधर को पॉइंट कर रहा है, आगे की ओर को, कैमरे की साइड को पॉइंट कर रहा है, यानी कि आउटवर्ड पॉइंट कर रहा है। तो हमारा यहाँ पर जो डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड होगा वो आउटवर्ड हो जाएगा। तो समराइज करें इस वीडियो को तो आप इस तरीके से समझ सकते हो कि हमने अपनी फिंगर्स को स्ट्रेच करना है और थंब और बाकी बची फिंगर्स एक दूसरे के 90 डिग्री पे अलाइन हो, और दूसरा जिस डायरेक्शन में करंट है उस डायरेक्शन में थंब को पॉइंट करेंगे, बची हुई फिंगर्स में जिस भी पॉइंट पे आपको मैग्नेटिक फील्ड निकालना है वहां को आप चाहो तो फिंगर्स को ही कर्ल कर सकते हो, केवल ओनली फिंगर्स को, देखो पूरे पाम को नहीं करना है, ओनली फिंगर्स को। तो पाम जहां को पॉइंट करेगा this is the direction of magnetic field, ये हमारा राइट हैंड पाम रूल होता है। ठीक है, तो आज की वीडियो की में हमने सीखा कि राइट हैंड पाम रूल क्या होता है। जल्दी नई वीडियो के साथ मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then bye bye, take care and God bless you all.